हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। तो चलिए Reasoning में हम प्रीवियस ईयर क्लास में हमने Cuboid का मल्टी कलर कंसेप्ट आपको पढ़ाया था और मैंने बताया था कि जैसे मैंने आपके क्यूब के कंसेप्ट में आपको UPSC में आया हुआ क्वेश्चन करवाया था। हाँ, बहुत ही बेहतरीन आपके दो क्वेश्चन हुए थे ना, अपने आप में बहुत ही लेवल अच्छा था उनका। UPSC CSAT में सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड में आया था भाई, तो उसका लेवल तो अच्छा होगा ही। ऐसा ही आपका Cuboid का मल्टी कलर क्वेश्चन आपके पूछ लिया गया UPSC में। UPSC में पूछा गया 2023 में, 28 मई 2023 में पूछा गया। बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। अब आपके जब UPSC में पूछ लिया गया, पिछले साल ही पूछा गया, UPSC में जब पूछ लिया गया तो चांसेस बन जाते हैं आपके Cuboid का कंसेप्ट आपके सीजीएल मेंस में पूछने का, करेक्ट। तो ढाई नंबर का क्वेश्चन था और अगर आपके सीजीएल मेंस में आ जाए तो भाई तीन नंबर का। हाँ, तो चलिए इसको करते हैं सॉल्व। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा है। ये आपका नंबर लिखा है कि जो आपका सेट आया था उसमें कौन सा नंबर था, 79 नंबर क्वेश्चन आया हुआ था हाँ पेपर में। चलिए सात सेंटीमीटर इंटू पाँच सेंटीमीटर इंटू थ्री सेंटीमीटर, हाँ विमाओं के एक घनाभ के क्रमशः seven into five centimetre comma five centimetre into three centimetre comma seven centimetre into three centimetre विमाओं वाले सम्मुख फलकों के प्रत्येक युग्म को लाल, हरे और नीले रंग से रंगा गया है। तब इस घनाभ को काटकर प्रत्येक एक सेंटीमीटर भुजा के हाँ विभिन्न घन अलग-अलग कर दिए जाते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, कौन सा गलत है, तो वो कुछ समझने के लिए सबसे पहले आपको क्या इसको बाई मेथड सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए ये आपको हमने इंग्लिश लैंग्वेज भी लिखा दी है और आपको इंग्लिश का फॉर्मेट भी मिल जाएगा, तो डरना मतलब कि इसकी चिंता मत कीजिए, आपको दोनों लैंग्वेज मिल जाएगा। ये आपका इंग्लिश की लैंग्वेज है और ये हिंदी की लैंग्वेज। चलिए क्वेश्चन पढ़ा, चलिए क्वेश्चन पढ़ने पढ़ लिया। इसके बाद आप जानते ही हैं कि Cuboid के कंसेप्ट में हाँ सबसे पहले क्या एन की वैल्यू तो फाइंड करनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक फॉर्मूले में एन का जिक्र किया गया है। तो सबसे पहले एन की वैल्यू फाइंड करें, उसके बेस में किसी भी टाइप से आपका एग्जामिनर पूछना चाहे आप आंसर दे सकते हैं। तो चलिए क्या seven into five, seven into five into three centimetre, ये इसकी क्या है, हाँ Cuboid की है डायमेंशन, Cuboid की क्या है डायमेंशन। चलिए तो लिख लेते हैं डायमेंशन कितनी है, seven, seven into five into three centimetre के हाँ बड़े घनाभ को, बड़े घनाभ को एक एक सेंटीमीटर के, एक एक सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा गया। कितने, एक एक सेंटीमीटर के।
तो देखिए यहाँ से यहाँ से देखिए एन वन की वैल्यू, एन टू की वैल्यू, एन थ्री की वैल्यू क्या होगी। तो एन वन की वैल्यू आपकी आ जाएगी, एन वन की वैल्यू आ जाएगी आपकी सेवन, एन टू की वैल्यू आ जाएगी आपकी, एन टू की वैल्यू होगी आपकी फाइव, और एन थ्री की वैल्यू हो जाएगी, एन थ्री की वैल्यू हो जाएगी आपकी थ्री। अभी भाई हमने कुछ नहीं, बस आपकी N one, N two and N three की वैल्यू को ही फाइंड किया है। हाँ, अभी एन की वैल्यू ही अलग अलग फॉर्मेट में आपने, जो कि आपके तीन फॉर्मेट में निकलती हैं, वो आपने फाइंड किया। इसके बाद अब देखते हैं आपके किस अकॉर्डिंग से आपका एग्जामिनर आंसर आपसे पूछना चाह रहा। पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं क्या लिखी है। पहली कंडीशन, ऐसे ठीक ठीक, ऐसे ठीक ठीक पंद्रह छोटे घन हैं जिनके किसी भी फलक पर, जिनके किसी भी फलक पर कोई रंग नहीं है। कलरलेस की बात की गई, कौन से? कलरलेस जीरो सरफेस वाले। हाँ, तो चलिए कलरलेस का Cuboid में फार्मूला क्या होता था? तो देखिए जीरो, जीरो लिखने का मीन क्या हुआ, ये आपकी सरफेस को रिप्रेजेंट करता है। हाँ, कलरलेस। इसके बाद इक्वल टू, इसमें फार्मूला क्या था? हाँ, N one minus two into N two minus two into N three minus two into N three minus two, ये होता था। चलिए बहुत ही बढ़िया। इसके बाद इसको करते हैं सॉल्व, इसको करते हैं मेरे भाई सॉल्व, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको करेंगे हम सॉल्व। चलिए तो देखिए is equal to N one की वैल्यू कितनी है, एन वन की वैल्यू है आपकी सेवन, सेवन में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका फाइव इंटू एन टू की वैल्यू फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका थ्री इंटू एन थ्री की वैल्यू आपकी थ्री, थ्री में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका वन, और इनका मल्टीप्लाई कराएंगे कितना आ जाएगा आपका फिफ्टीन। मतलब एग्जामिनर का पहला कथन जो कहा है उसने, हमारा क्या निकला है, वो सत्य निकला है। पहला कथन हमारा सत्य निकला। इसके बाद देखते हैं सेकंड स्टेटमेंट क्या है। ऐसे ठीक ठीक, ऐसे ठीक ठीक छह छोटे घन हैं जिनके ठीक ठीक दो फलक, जिनके ठीक ठीक दो फलक, एक नीला, हाँ एक नीला और दूसरा हरे रंग से रंगा है। कॉम्बिनेशन बना के दे दिया, कॉम्बिनेशन के बेस में आपसे आंसर वो पूछना चाह रहा है। तो देखिए ढंग से पढ़िए, ऐसे ठीक ठीक छह घन होंगे, हाँ उसने उसके अकॉर्डिंग ऐसे ठीक ठीक छह घन होंगे जिनके ठीक ठीक दो फलक, हाँ टू सरफेस पेंटेड हो, उसके बाद नीला और हरे रंग का कॉम्बिनेशन भी उसने बोला है। तो चलिए इसको करते हैं सॉल्व। हाँ टू सरफेस तो पेंटेड हो, हाँ मेरे भाई क्या कह रहा है, टू सरफेस तो पेंटेड हो, टू सरफेस तो पेंटेड हो, पर कॉम्बिनेशन भी उसने क्या कहा है, नीला और हरा, ब्लू प्लस ग्रीन का कॉम्बिनेशन भी चाह रहा है वो। हाँ तो देखिए अब इसको कैसे ट्रैकल करेंगे, हाँ कैसे ट्रैकल करेंगे मेरे भाई बताइए। चलिए।
तो देखिए सबसे पहले तो आप क्या करते हैं, इसकी डायमेंशन पे आइए। हाँ, और प्रीवियस ईयर क्लास में हमने आपको इस पे काफ़ी सारा एक्सपेरी हाँ एक्सपर्ट कर दिया, बहुत अच्छे तरीके से एक्सपर्ट किया है। तो चलिए इसकी आते हैं भाई मेरे डायमेंशन पे। चलो इतने में अपने डायमेंशन आ जाएंगे, एरिया चाहिए थोड़ा ज़्यादा। चलो चलो बहुत ही बेहतरीन। यहाँ तक इस वाले पॉइंट तक किसी को कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए। हाँ चलिए, तो देखिए आपकी डायमेंशन क्या दी गई है। तो मेरे भाई मेरे भाई मेरे आपको डायमेंशन दे दी गई है। तो देखिए हाँ डायमेंशन दी गई है कि सेवन इंटू फाइव सेंटीमीटर वाला, seven seven into five centimetre वाले को आपको किससे रंगा गया, सेवन इंटू फाइव सेंटीमीटर वाली डायमेंशन को रंगा गया है आपके किस कलर से, लाल कलर से, हाँ रेड कलर से। और फाइव इंटू थ्री सेंटीमीटर वाली डायमेंशन को फाइव इंटू थ्री सेंटीमीटर वाली डायमेंशन को किससे कलर किया गया है, हरे रंग से, ग्रीन कलर से। और सेवन इंटू थ्री सेंटीमीटर वाली डायमेंशन को सेवन इंटू थ्री सेंटीमीटर वाली डायमेंशन को भाई किससे कलर किया गया है, इसको कलर किया गया आपका ब्लू कलर से, नीले कलर से, हाँ ब्लू कलर से। इसके बाद एग्जामिनर आपका पूछ रहा है कि भाई मेरे आप बताइए कि दो सरफेस तो पेंटेड हो पर कॉम्बिनेशन भी बता के चाह रहा है वो कि ब्लू प्लस ग्रीन का, हाँ ब्लू प्लस ग्रीन का, इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी वो चाह रहा है, करेक्ट। तो बताइए क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले इसकी डायमेंशन पे आइए। ग्रीन वाले की डायमेंशन आपकी फाइव इंटू थ्री और ब्लू वाले की डायमेंशन आपकी सेवन इंटू थ्री, दोनों में से कॉमन क्या है? तो भाई मेरे दोनों का, दोनों में कॉमन आपका क्या है, थ्री और थ्री। हाँ तो मतलब क्या हो गया, थ्री एन थ्री। हाँ डायमेंशन देखिए कॉमन क्या है, एन थ्री। तो देखिए फार्मूला क्या होता था, फोर, एन थ्री का मतलब क्या हुआ, N three, N three minus two, correct, N three minus two. चलो इसको करते हैं सॉल्व, इसको करते हैं मेरे भाई अब सॉल्व। अब तो कर पाएंगे ना बहुत इजीली, हाँ बहुत इजीली कर पाएंगे, कुछ नहीं। चलो फोर आपका as it is, N three, N three की वैल्यू क्या है आपकी, एन थ्री की वैल्यू है मेरे भाई आपकी थ्री, हाँ माइनस टू। देखिए फोर, थ्री में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका one is equal to four. पर मेरे भाई अब आपने देखा कि पहला कथन तो आपका एग्जामिनर के कहने के हिसाब से करेक्ट था, पर दूसरा कथन आपका हो गया रॉन्ग, क्योंकि उसने बोला कि भाई आपके छोटे छोटे छह घन निकलने चाहिए, पर आपके निकले कितने, फोर। तो से, सेकंड वाली जो स्टेटमेंट है वो हो जाएगी गलत। हाँ सेकंड वाली स्टेटमेंट हो जाएगी आपकी रॉन्ग, हाँ फर्स्ट वाली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। तो देखिए केवल और केवल फर्स्ट वाला आपका सही है, बाकी आपके सारे ये रॉन्ग हो जाएंगे। समझ में आया ना? बहुत ही बेहतरीन। ये था आपका, हाँ, इसका आंसर निकला आपका 15 और इसका निकला आपका 4। देखिए कितने इजीली आपने सॉल्व कर लिया। आपको मिलते हैं हाँ UPSC की तरफ से, UPSC की तरफ से ढाई नंबर, हाँ ढाई नंबर आपको ढाई मार्क्स मिलते हैं। देखिए कितने बिंदास तरीके से आपने मल्टी कलर Cuboid का UPSC CSAT में आया हुआ क्वेश्चन आपने बहुत इजीली प्यारे तरीके से आपने सॉल्व किया। तो मैंने क्या कहा, क्वेश्चन को आपको धीमी गति से और प्यार भरी आंखों से देखना है। हाँ, इसके बाद धीमी गति से इसको करना है रीड एक से दो बार। इसके बाद जिस बेस में चार आया उस बेस में आप आंसर दे पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हाँ, अब आपका चैप्टर शुरू होगा दूसरा, हाँ वो बताएंगे आपका नए दिन नई शुरुआत। चलो, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, एक से दो बार आपको रिपीट करना पड़ेगा, करेक्ट। बहुत ही मजा आया होगा, बहुत ही प्यारे तरीके से क्वेश्चन हम सॉल्व कर पाए। चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye, जय हिंद।